So welcome my dear lovely brothers and sisters, welcome my dear friends, welcome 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 ji welcome. तो हम लोगों ने आपको बताया था एक्सीलरेशन। एक्सीलरेशन किस चीज़ से आता है? एक्सीलरेशन आता है स्पीड के चेंज से। एक्सीलरेशन किस चीज़ से आता है? स्पीड चेंज से, सॉरी स्पीड चेंज से। एक्सीलरेशन आता है स्पीड चेंज से। अब देखिए स्पीड चेंज करने के लिए मैंने आपको बताया था कि आपके बाइक में एक एक्सीलरेटर होता है जो क्या करता है, आपके स्पीड को इंक्रीज कर देता है। क्या कर देता है? आपके स्पीड को इंक्रीज कर देता है। यानी अगर जो इनिशियल वेलोसिटी आपकी 10 मीटर पर सेकेंड थी तो आप व्हीकल को अगर 5 सेकेंड के लिए एक्सीलरेट करेंगे तो आपकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो 50 मीटर पर सेकेंड हो गई। तो आपका जो एक्सीलरेशन आया वो कितना आ गया, 50 माइनस टेन बाई फाइव यानी 40 बाई फाइव यानी 8 मीटर पर सेकेंड आ गया, 8 मीटर पर सेकेंड आ गया। ये क्या हुआ, स्पीड चेंज हुआ, स्पीड इंक्रीज हो गया। लेकिन आपको ये भी एक बात मालूम है कि एक तरफ जहां आपके बाइक में एक्सीलरेटर होता है और आप एक्सीलरेट करके स्पीड इंक्रीज कर देते हैं, वहीं दूसरे तरफ आपके बाइक में एक तरफ ब्रेक होता है। क्या होता है? ब्रेक होता है, जिसको जब आप दाबते हैं तो स्पीड क्या हो जाता है, स्पीड तभी भी चेंज होता है लेकिन उस समय स्पीड डिक्रीज हो जाता है, उस समय स्पीड डिक्रीज हो जाता है। यानी चेंज इन स्पीड का मतलब सिर्फ हमेशा हमेशा स्पीड का बढ़ना ही नहीं होता है, स्पीड का घटना भी हो सकता है। और जब स्पीड घटता है तो उस समय भी एक्सीलरेशन आता है, लेकिन उस समय निगेटिव एक्सीलरेशन आता है। कैसे? माना जाए कि आप जो इनिशियल वेलोसिटी 50 मीटर पर सेकेंड से आप चल रहे थे, आप 50 मीटर पर सेकेंड से क्या कर रहे थे, एक स्पीड में थे इनिशियली, तो फिर आप 5 सेकेंड के लिए, आप 5 सेकेंड के लिए ब्रेक मारे, क्या मारे, ब्रेक मारे, तो उस केस में क्या हो जाता है, फाइनल वेलोसिटी लेट 10 मीटर पर सेकेंड हो जाता है। आप घर से निकले, पहले आप स्टार्ट किए 10 मीटर पर सेकेंड पर गए, आप 5 सेकेंड के लिए एक्सीलरेट किए, स्पीड 50 हो गया। तब तक आपको दिखा कि सामने एक डॉगी आ रहा है, सामने एक कुत्ता आ रहा है, तो आप लोगों ने क्या किया, ब्रेक दाबा। ब्रेक दाबा 5 सेकंड के लिए, जो 50 मीटर पर सेकंड था वो फिर 10 मीटर पर सेकंड पे आ गया। तो यहाँ पर भी चेंज आया है, वहाँ पर भी स्पीड में चेंज आया है, 5 सेकंड में आया है, लेकिन इस केस में जो चेंज आएगा उससे जो एक्सीलरेशन निकलेगा वो निगेटिव एक्सीलरेशन निकलेगा। देखिए कैसे, अगर इसमें आप एक्सीलरेशन निकालेंगे v minus U by T करके, तो v था 10, u था 50, टाइम कितना लगा 5 सेकेंड, यानी माइनस फोर्टी बाई फाइव यानी minus eight metre per second. Minus क्या दिखा रहा है कि जो स्पीड है वो डिक्रीज हो रहा है और ये एक निगेटिव एक्सीलरेशन है और इसी निगेटिव एक्सीलरेशन को हम एक नया नाम दे देते हैं जो होता है retardation. Retardation retardation यानी retardation is nothing special, just negative acceleration is called retardation. जो निगेटिव एक्सीलरेशन होता है उसको retardation कहते हैं। retardation से हमको क्या क्या मालूम चलता है? retardation से हमको मालूम चलता है कि जो एक्सीलरेशन है वो निगेटिव है। retardation यानी एक्सीलरेशन जो है वो निगेटिव है। दूसरा पॉइंट ये क्या करेगा, वो ये स्पीड को डिक्रीज करेगा। ये क्या करेगा, स्पीड को डिक्रीज करेगा। तीसरा पॉइंट एक्सीलरेशन निगेटिव हो गया, स्पीड को डिक्रीज करेगा। retardation जो है उसका मतलब हो गया एक्सीलरेशन निगेटिव है, स्पीड को ये डिक्रीज करेगा। और ये जो एक्सीलरेशन का डायरेक्शन होता है, retardation जो है यानी इसका मतलब जो एक्सीलरेशन का डायरेक्शन है निगेटिव एक्सीलरेशन हो गया। retardation माने जो एक्सीलरेशन है जिसका डायरेक्शन है वो अपोजिट टू मोशन है। वो क्या है, अपोजिट टू मोशन है, अपोजिट टू मोशन है। यानी अगर बॉडी का मोशन इधर हो रहा है, बॉडी का मोशन इधर हो रहा है, यानी बॉडी अगर इस डायरेक्शन में जा रहा है तो जो एक्सीलरेशन होगा, जो एक्सीलरेशन होगा उसका भी डायरेक्शन यही होगा, लेकिन जो retardation होगा, जो retardation होगा उसका डायरेक्शन ये हो जाएगा। यानी एक्सीलरेशन का डायरेक्शन अलोंग the motion होता है, लेकिन retardation का direction opposite to the motion होता है। क्या होता है, अपोजिट टू the motion होता है। यानी बस आप ये जानिए कि जो एक्सीलरेशन है वो स्पीड के चेंज से आता है। स्पीड का चेंज यानी स्पीड इंक्रीज भी कर सकता है और डिक्रीज भी कर सकता है। स्पीड इंक्रीज भी कर सकता है, स्पीड डिक्रीज भी कर सकता है। स्पीड जब इंक्रीज करता है तो पॉजिटिव एक्सीलरेशन आता है, जिसको सिंपल एक्सीलरेशन ही बोलते हैं। लेकिन स्पीड जब डिक्रीज करता है तो एक्सीलरेशन निगेटिव आ जाता है, निगेटिव माइनस साइन के साथ आता है, जिसको हम स्पेशल नाम retardation दे सकते हैं। retardation कुछ नया चीज नहीं है, सब वही एक्सीलरेशन क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, SI unit metre per second square, metre per second square, metre per second square है। और इसका देखा जाए तो ये बस एक निगेटिव एक्सीलरेशन है, स्पीड को डिक्रीज कराता है और इसका जो डायरेक्शन है वो मोशन के अपोजिट में होता है, क्योंकि ये स्पीड को डिक्रीज करता है। बस इतना ही बात है, इससे ज़्यादा कुछ खास बात इसमें नहीं है।
अगर मैं आपको बताऊं तो acceleration is of two type. एक होता है पॉजिटिव एक्सीलरेशन, वेलोसिटी जब इंक्रीज करता है velocity increases. Negative acceleration if velocity decreases, velocity जब डिक्रीज होता है तो जो एक्सीलरेशन उसको हम निगेटिव एक्सीलरेशन कर देते हैं। And negative acceleration is also called retardation. A body is said to be retarded if its velocity is decreases. All other formulas और SI unit of acceleration and retardation are same, सब सेम होता है, बस एक्सीलरेशन पॉजिटिव हो जाता है और जो retardation है वो निगेटिव हो जाता है। निगेटिव एक्सीलरेशन और retardation shows velocity is decreasing. Velocity जब डिक्रीज करता है तो उसी को हम retardation कहते हैं। तो हमने यहाँ एक्सीलरेशन पढ़ लिया, यूनिफॉर्म सॉरी सॉरी हमने यहाँ एक्सीलरेशन पढ़ लिया, uniform and non uniform acceleration पढ़ लिया और retardation पढ़ लिया कि retardation और कुछ नहीं है, बस निगेटिव एक्सीलरेशन है। इसी के साथ हमारा वैल्यू एक्सीलरेशन का जो कोर कॉन्सेप्ट है वो कंप्लीट हुआ। ऑल the very best, पढ़ाई करते रहिए।